Welcome to Elite Academy. चलिए आज क्लास स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं NCERT twelfth twelfth NCERT math का जो चैप्टर फर्स्ट है relation and function के टोटल कंसेप्ट को समझेंगे। चलिए, यदि आपने ये ये क्लास पूरी कंप्लीट कर ली तो जो चैप्टर फर्स्ट में relation and function से रिलेटेड जितने भी कंसेप्ट है वो हम बिल्कुल बेसिक से डिस्कस करेंगे और आज के बाद उसके विषय में कभी भी आपको कोई शिकायत नहीं रहेगी, कभी भी आप नहीं कहोगे कि हमें ये समझ नहीं आया। तो चलिए बेसिक से स्टार्ट करते हैं relation and functions. देखिए, सबसे पहले हम रिलेशन की बात करते हैं कि रिलेशन होता क्या है। हम आपका बेसिक बेसिक स्टार्ट करते हैं सेट थ्योरी से, ठीक है। सेट थ्योरी मतलब सेट क्या होता है। यदि सेट ए है और सेट बी है, ठीक है, इन दोनों में एन ए क्या होता है या फिर एन बी क्या होता है। एन ए को बोला जाता है number of <coughs> number of element in A, ठीक है, और इसका मतलब होता है number of element in B. चलिए जी, हमने यहां तक समझा number element of A, number of element B. साथ साथ सेट थ्योरी में एक कंसेप्ट आता है जिसको बोला जाता है Cartesian product A and B. Cartesian product क्या होता है? इसमें जो एलिमेंट होते हैं वो ऑर्डर्ड पेयर के रूप में होते हैं, सच that A belongs करता है ए में और बी बिलोंग्स करता है बी में। बात क्लियर? इसको हम कार्टेशियन प्रोडक्ट बोलते हैं। यहां तक कोई कंफ्यूजन नहीं। चलिए यहीं पे समझ लीजिएगा, यदि मान लिया जाए एन ए, जो एन ए है मतलब नंबर ऑफ एलिमेंट ए में एन है, ठीक है, नंबर ऑफ एलिमेंट एन है, तो जो इसका सबसेट होगा, जितने इसके सबसेट बनेंगे उन सब का जो कलेक्शन होता है उसको हम पावर सेट बोलते हैं। तो मतलब इसके पावर सेट में कितने एलिमेंट होंगे? पावर सेट में एलिमेंट होंगे टू की पावर एन। बात क्लियर? मतलब जितने उसमें एलिमेंट हो गए उसे टू की पावर में रखने पर उसके सबसेट की संख्या निकल के आ जाएगी। तो अब यहां पे आइएगा, जो कार्टेशियन प्रोडक्ट है तो इस तरीके से होगा। मैंने बोला था यदि आप एन ए क्रॉस बी निकालोगे तो इसका मतलब होता है एन ए मल्टीप्लाई में एन बी। यदि इसमें एन है इसमें एम है तो दोनों का मल्टीप्लीकेशन। बात क्लियर? तो यदि मैं इसके सबसेट की बात करूं तो इसके सबसेट में कितने एलिमेंट हो गए? टू की पावर एम और एन। यहां तक क्लियर? चलिए जी, इसके बाद आपने इलेवेंथ में जो पढ़ा होगा रिलेशन। रिलेशन क्या होता है? रिलेशन की जो डेफिनेशन होती है, रिलेशन होता है R is a subset of A cross B, इसका जो सबसेट होता है उसको आर बोलते हो। बात क्लियर? इसका जो सबसेट होता है उसको क्या बोलते हो? आर बोलते हो। यहीं से एक कंसेप्ट निकल के आएगा कि यदि Cartesian product A and B है, या फिर आप, आप कह लीजिए कोई भी रिलेशन है जो ए से बी में होगा, जहां पर इसके एलिमेंट है एन, इसके एलिमेंट है एम, तो आपसे पूछा जाएगा कि जो आर है वे कितने बन सकते हैं, मतलब ए और बी में रिलेशन की संख्या कितनी हो सकती है। तो total number of relation, number of relation from A to B, मतलब ए और बी में कितने रिलेशन बन सकते हैं उसका आपको क्या निकालना है, नंबर ऑफ रिलेशन निकालना है, ठीक है। तो जब यहां पे आप नंबर ऑफ रिलेशन निकालोगे तो A to B, A to B number of relation कितना आ जाएगा, टू की पावर एन इंटू एम, टू की पावर एन इंटू एम। यहां तक कोई कंफ्यूजन? चलिए जी, इसमें आ जाएगा टोटल नंबर ऑफ, अ, रिलेशन कितने हो गए, ठीक है। इसके बाद ये सब चीजें थी इंटर इलेवेंथ की, अ, इलेवेंथ क्लास की, ठीक है। यदि आप इनको देखना चाहोगे तो इलेवेंथ की बुक में मिलेगा। इसके बाद जो यहां से स्टार्ट होता है वो होता है ट्वेल्थ का। ट्वेल्थ में होता है, देखिएगा, हम्म, जो अब जो इ-, दिया गया है आपको ट्वेल्थ लेवल पर दिया गया है वो टाइप ऑफ फंक्शन दिया गया है। फंक्शन कितने टाइप के होते हैं ये दिया गया है। चलिए जी, तो हम इसको डिस्कस करते हैं फंक्शन कितने प्रकार के होते हैं। आप देखोगे कि फंक्शन जो होते हैं वो तीन टाइप से दिए जाते हैं, ठीक है। फंक्शन कितने टाइप से दिए जाते हैं? तीन टाइप से। जो फंक्शन का टाइप होता है, हाँ, पहला फंक्शन होता है रिफ्लेक्सिव रिलेशन, सेकंड होता है सिमेट्रिक, और थर्ड होता है ट्रांजिटिव, ठीक है। सिमेट्रिक रिलेशन क्या होता है, यहां देखिएगा सिमेट्रिक रिलेशन क्या होता है। सॉरी, सबसे पहले रिफ्लेक्सिव की बात करते हैं। देखिए, जब हमने बोला आर क्या होता है, आर को यदि आप डेफिनेशन के रूप में लिखोगे ऐसे लिखा जाएगा, एंड इन दोनों के बीच में कुछ रिलेशन दिया होगा, मतलब A less than equal B, A greater than equal B, मतलब ए और बी किसी न किसी तरह से रिलेटेड पाए गए। जब ये रिलेटेड पाए गए तो यहाँ पे आपने देखा यदि ये दोनों एलिमेंट एक ही हो, है, तो मैंने बोला ये दोनों एलिमेंट एक ही हो, देखिएगा यहाँ पे, अ, मतलब यदि ए रिलेटेड टू ए हो, इसका मतलब होगा ए और ए बिलोंग्स करेगा आर में, इसी को बोलोगे आर, आर इज रिफ्लेक्सिव। क्या बोलोगे? आर इज रिफ्लेक्सिव। बात समझ आई? चलिए जी, सिमेट्रिक सेकंड कंडीशन होती है सिमेट्रिक। सिमेट्रिक क्या होता है? If A related to B this implies B related to A. यदि ये कंडीशन होती है तो इसका मतलब होता है आर इज सिमेट्रिक। मतलब कैसे? देखो जैसे मैंने लिखा टू और फोर आर में है, तो जिस आर में टू और फोर होगे उसी आर में फोर और टू भी होना चाहिए। यदि टू फोर आर में है तो फोर टू भी आर में होगा। यदि ये कंडीशन होगी तो इसी को बोला जाता है सिमेट्रिक। थर्ड कंडीशन क्या होती है? थर्ड होती है ट्रांजिटिव। ट्रांजिटिव ट्रां, ट्रांजिटिव क्या होती है? ट्रांजिटिव कंडीशन होती है, देखिएगा यदि हमने माना, हमने लेट किया कि A sorry A related to B and B related to C, इसका मतलब होगा A related to E related to C. देखिएगा यहाँ पे जो लास्ट एलिमेंट है, यहाँ पे जो पहला एलिमेंट है, यदि ये कॉमन है तो पहले का पहला रिलेटेड होनी चाहिए दूसरे के दूसरे से। यदि ऐसी कंडीशन होती है तो आर को बोला जाएगा R is transitive, R is transitive. बात समझ आई? चलिए जी, ट्रांजिटिव मतलब कैसे? न्यूमेरिकल कंसेप्ट में यदि हम इनको समझे तो न्यूमेरिकल कंसेप्ट में क्या होगा, जैसे मान लिया जाए टू फोर आर में है और फोर एट आर में है तो टू एट भी आर में होगा। बात क्लियर? चलिए जी, देखिएगा इनसे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन और एग्जाम्पल है वो हमने पीछे वीडियो में डिस्कस किए हुए हैं, ठीक है। हमारा यहाँ पे मकसद है केवल कंसेप्ट को डिस्कस करना। यदि आप इनका सॉल्यूशन या इनको डिटेल में समझना चाहते हैं तो आप पीछे की वीडियो को आप जाके देख सकते हो। हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उनका डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक दे देंगे। बात क्लियर? तो रिलेशन कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के। पहला क्या बोला गया? पहला बोला गया रिफ्लेक्सिव, दूसरा बोला गया सीमेट्रिक, तीसरा बोला गया ट्रांजिटिव। यदि कोई रिलेशन इन तीनों कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा, यदि कोई रिलेशन इन तीनों कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा तो उसी रिलेशन को बोला जाता है इक्विवेलेंस रिलेशन। क्या बोला जाता है? Equivalence relation.
इक्विवेलेंस रिलेशन, बात क्लियर। तो आपसे पूछा जाएगा इक्विवेलेंस रिलेशन क्या होता है, तो वो रिलेशन जो ट्रांजिटिव होता है और, अ, सिमेट्रिक होता है और रिफ्लेक्सिव होता है, जो तीनों कंडीशन को सेटिस्फाई करता है उसी को क्या बोलते हैं, इक्विवेलेंस रिलेशन। बात क्लियर। चलिए जी आगे डिस्कस करते हैं। आगे हम लोग पढ़ेंगे कि फंक्शन क्या होता है, फंक्शन क्या होता है, ठीक है। यदि हम फंक्शन को समझने की कोशिश करें तो अभी तक आपने पढ़ा रिलेशन। रिलेशन क्या होता है कि मतलब ए बी रिलेटेड होता है, जिस तरीके से हमने बोला कि मतलब इनमें कोई रिलेशन दिया होगा, ठीक है जी। चलिए ये रिलेशन की बात थी। यदि हम फंक्शन की बात करें तो फंक्शन क्या होता है, चलिए यहाँ पे थोड़ा सा एक कंसेप्ट और समझ लीजिएगा। जो रिलेशन होता है ये ए से बी में होता है, ठीक है। जो पहला सेट होता है इसको बोला जाता है डोमेन। क्या बोला जाता है, डोमेन। जो सेकंड एलिमेंट होता है इसको को-, क्या बोला जाता है, कोडोमेन। क्या, कोडोमेन। बात क्लियर। चलिए जी, लेकिन एक कंसेप्ट और होता है रेंज सेट। यदि मैं आपको आर को लिस्टेड फॉर्म में लिखना चाहूं, जैसे मैंने लिखा one four two three two four five six, इस टाइप से, इसको बोला जाता है लिस्टेड फॉर्म। तो जो, जो डोमेन होता है इसकी दूसरी डेफिनेशन भी होती है। डोमेन होता है the set of first element, the set of first element. तो मतलब जो इसके फर्स्ट एलिमेंट का जो सेट होगा उसको क्या बोलते हो, डोमेन। जो रेंज होता है, रेंज सेट होता है, रेंज सेट इसका second, the set of second element, मतलब जो इसके सेकंड एलिमेंट का सेट होगा उसको क्या बोलते हैं, रेंज सेट। तो यहाँ कंसेप्ट क्लियर हुआ। डोमेन क्या होता है, जो फर्स्ट एलिमेंट होगा या फिर जो पहला सेट होगा। कोडोमेन क्या होता है, जो सेकंड सेट होगा। रेंज सेट क्या होता है, जो सेकंड एलिमेंट का सेट होगा। बात क्लियर। चलिए जी, अब हम बात कर, देखो रिलेशन जो है वो एक एलिमेंट की इमेज एक से ज्यादा हो सकती है। जैसे यहाँ पे दो की इमेज तीन है, दो की इमेज फोर है, ठीक है, दो की इमेज चार है, यहाँ पे दो की इमेज तीन है। तो मतलब एक एलिमेंट की इमेज एक से ज्यादा हो सकती है। लेकिन यदि हम बात करते हैं फंक्शन की, तो फंक्शन की जो डेफिनेशन है, फंक्शन होता है, function, function is a relation, a relation is called a function if its domain has only one image.
मतलब जो इसका जो डोमेन होगा उसके जो एलिमेंट होंगे वो केवल एक इमेज रखेंगे। जैसे मैंने आर को लिखा one two two four five six seven eight इस टाइप से। तो आप यहाँ पे चेक करोगे कि जो पहला एलिमेंट है क्या वो रिपीट हो रहा है। यदि वो रिपीट होगा तो वो रिलेशन, वो सॉरी फंक्शन नहीं होगा, और यदि वो एलिमेंट रिपीट नहीं होगा तो उसी को बोला जाएगा फंक्शन। बात क्लियर? चलिए जी, अब यहाँ पे हम लोगों ने पढ़ा फंक्शन। तो जब आप बात फंक्शन की है तो फंक्शन में भी ए टू बी होगा, मतलब कोई फंक्शन है ए टू बी। तो फंक्शन की बात यदि हम करते हैं तो फंक्शन कितने प्रकार के होते हैं। यदि हम फंक्शन पर डिस्कस करें तो फंक्शन का चार टाइप हो सकता है। जैसे हमने बोला मैनी वन, मैनी वन, ठीक है। दूसरा होता है वन वन, एक होता है इन टू और एक होता है ऑन टू, ठीक है। देखिएगा इसको हम क्या बोलते हैं, डोमेन, इसको हम क्या बोलते हैं, कोडोमेन। बात क्लियर? तो जब आपको मैनी वन या वन वन देखना होगा तो आप देखोगे फंक्शन डोमेन के हिसाब से, और जब आपको इनटू या ऑन टू देखना होगा तो आप देखोगे कोडोमेन के हिसाब से। चलिए जी, मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे डायग्राम के हिसाब से समझाने की कोशिश करता हूं। देखिएगा ये ए है, ये बी है, यहाँ पे आपको दो एलिमेंट दिए गए हैं, ठीक है। यहाँ पे one two three four five six, आपको मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं वन वन और मैनी वन। तो आप देखिएगा, देखो यहाँ पे जितने भी एलिमेंट है, यदि ये एक एलिमेंट की इमेज एक ज्यादा, एक से ज्यादा एलिमेंट की इमेज एक पर जा रही है, बात क्लियर, एक से ज्यादा एलिमेंट की इमेज एक एलिमेंट पर जाएगी। तो जैसे आप दो एलिमेंट की इमेज कहां जा रही है, एक एलिमेंट पर जा रही है, तो इसका मतलब मैनी वन, भाई मैनी एलिमेंट एक पर जा रहे हैं तो इसका मतलब है मैनी वन। और यदि केवल और केवल एक एलिमेंट की इमेज एक पर है, ठीक है, एक एलिमेंट की इमेज एक पर है, जैसे ए वन पर है, बी थ्री पर है, सी टू पर है, तो आपने यहाँ पे देखा केवल एक एलिमेंट एक पर है, तो इसको बोला जाता है वन वन। बात क्लियर समझ में आई? तो मैनी वन का मतलब जब एक से ज्यादा एलिमेंट की इमेज एक पर जाएगी तो उसको बोलोगे आप मैनी वन। वन वन का मतलब जब एक एलिमेंट की इमेज एक पर होगी। बात क्लियर? चलिए जी, यदि आप ऑन टू देखना चाहोगे, ऑन टू कैसे देखते हैं, तो ऑन टू जब आप देखोगे तो इसमें हम देखना पड़ेगा कोडोमेन के हिसाब से। बात क्लियर? ये ए है, ये बी है, A B C D one two three four five six. दूसरा मैंने ये ए बनाया, ये बी बनाया, ये वन टू थ्री, यहाँ पे ए बी सी। बात क्लियर? चलिए जी, देखिएगा ये यहाँ पे मैप इससे है ए से, ये हमने फोर से किया, ये हमने टू से किया, ये थ्री से किया। आपको देखना है जब आप कोडोमेन को देखोगे क्या कोडोमेन में कोई ऐसा एलिमेंट है जो प्री इमेज नहीं रखता, मतलब ए के एलिमेंट से मैप नहीं करता। जब आप इसमें कम से कम एक एलिमेंट ऐसा निकाल लोगे कि जो प्री इमेज नहीं रखेगा, तब आप इसको बोलोगे इन टू। क्या बोलोगे? इन टू। और यदि प्रत्येक एलिमेंट की इमेज प्री इमेज रखेगा, यहां पर कोई भी एलिमेंट ऐसा नहीं होगा जो प्री इमेज नहीं रखेगा, मतलब सभी मैप हो गए, तो इसको बोला जाएगा ऑन टू। बात क्लियर? तो इन टू ऑन टू क्या होता है समझ आया? देखिएगा यदि कोई फंक्शन वन वन भी है और ऑन टू भी है, आप इधर से देखोगे सभी एलिमेंट केवल और केवल एक ही पर जा रहे हैं, इधर से देखोगे कोई एलिमेंट, अ, प्री इमेज, अ, बिना प्री इमेज के नहीं है, मतलब सभी एलिमेंट प्री इमेज रखते हैं, तो उसको बोला जाता है वन वन ऑन टू। बात क्लियर? यहां तक कोई कंफ्यूजन नहीं जी। चलिए आगे चलते हैं। तो जब आप वन वन बोलते हो तो इस वन वन का ही एक दूसरा नाम होता है, इसको बोला जाता है इंजेक्टिव। याद रखिएगा मैक्सिमम इंजेक्टिव पूछा जाता है, इंजेक्टिव, ठीक है। जो वन वन होता है, सॉरी जो ऑन टू होता है उसको बोला जाता है सर्जेक्टिव। बात clear? One one, one one का नाम क्या है? इंजेक्टिव। ऑन टू का नाम क्या है? सर्जेक्टिव। और जो वन वन और इन ऑन टू दोनों होता है उसका नाम होता है बाइजेक्टिव। क्या होता है? बाइजेक्टिव। बात क्लियर? तो उम्मीद है आपको बिल्कुल अच्छे से समझ आया होगा कि वन वन क्या होता है, ऑन टू क्या होता है, इंजेक्टिव क्या होता है, सर्जेक्टिव क्या होता है और बाइजेक्टिव क्या होता है। चलिए जी, उम्मीद है यहां तक क्लियर हुआ होगा। आगे नेक्स्ट कंसेप्ट को समझ लेते हैं। अभी हम लोगों ने पढ़ा टाइप ऑफ फंक्शन, ठीक है। चलिए जी, इसके बाद है composite of function. Composite of function को समझिएगा। देखिए यदि आपने मेरा, अ, पिछले, पीछे के वीडियो सभी देखे हुए हैं, ट्वेल्थ, अ, जो चैप्टर फर्स्ट के दो तीन वीडियो पीछे डले हुए हैं, यदि आपने वो सब चीजें देखी गई है तो ये कंसेप्ट आप समझते होंगे। देखिएगा मैंने आपको algebra ऑफ फंक्शन बताया था, x इक्वल होता है f x plus g x, ठीक है। यहाँ पे यदि मल्टीप्लीकेशन एफ एक्स आए तो इसका होता है f x into g x, लेकिन साथ में यहाँ पे यदि मल्टीप्लीकेशन डॉट लगा है तो उसका मतलब होता है मल्टीप्लीकेशन। यदि यहाँ पे मैंने ओ बना दिया, छोटा सा ओ बना दिया, तो इसको पढ़ते हैं हम कंपोजिशन। कंपोजिशन का मतलब होता है एफ जी एक्स। बात समझ आई? चलिए जी, जैसे मैं एक एग्जांपल के थ्रू समझाना चाहूंगा, x इक्वल है कोस एक्स और जी एक्स इक्वल है फाइव एक्स। तो यदि आप यहां पे देखोगे हमने निकाला एफ sorry F O G हमें निकालना है, तो इसका मतलब एफ जी एक्स, तो पहले आप यहाँ पे जी एक्स की वैल्यू रखोगे क्या, फाइव एक्स। अब आप एफ एक्स में एक्स के स्थान पे क्या रख देंगे, फाइव, तो यह हो जाएगा कोस फाइव। बात क्लियर। चलिए जी, यदि मैं यहाँ से जी ओ एफ निकालना चाहूं तो ये क्या हो जाएगा, G O F X equal G, पहले आप एफ एक्स की वैल्यू रखोगे कोस एक्स, फिर आप जी एक्स में रखोगे, ये आ जाएगा फाइव कोस एक्स। बात क्लियर। तो कंपोजिशन समझ आई। तो यहां से एक हम एक कंक्लूजन पर पहुंचते हैं कि कभी भी एफ ओ जी इक्वल नहीं होगा फोग के, ठीक है, एफ ओ, ये कंसेप्ट आप याद रखिएगा कि एफ ओ जी इक्वल नहीं होगा जी ऑफ एफ के। बात क्लियर। यदि आपको कंपोजिशन निकालना हो तो उम्मीद है आप ये कंसेप्ट समझ गए होंगे और यहां से अब आप कंपोजिशन निकाल सकते हैं। चलिए जी, इसके बाद एक कंसेप्ट आता है इनवर्स का, इनवर्स ऑफ फंक्शन। इनवर्स क्या होता है, देखिए अभी आपने पढ़ा यदि कोई फंक्शन है हम उसको वन वन कैसे चेक करेंगे, ऑन टू कैसे चेक करेंगे। मैंने बोला यदि वन वन है तो उसी को आप क्या बोलते हो, इंजेक्टिव बोलते हो, और यदि आप ऑन टू है तो उसी को आप सर्जेक्टिव बोलते हो। बात क्लियर। और यदि कोई फंक्शन दोनों है तो उसको बाइजेक्टिव बोलते हो। क्या बोलते हो, बाइजेक्टिव। बात क्लियर। अब यहीं से कंसेप्ट आता है इनवर्स का। मान लीजिए कोई फंक्शन वन वन और ऑन टू दोनों है, मान लिया जाए इफ जो फंक्शन एफ है ये बाइजेक्टिव है, ठीक है, बाइजेक्टिव है तभी ये फंक्शन इनवर्सेबल होगा, देन एफ इज इनवर्सेबल, मतलब आप इसका इनवर्स निकाल सकते हो। इनवर्स निकालोगे कैसे, देखिएगा यदि कोई फंक्शन दिया गया है, मान लीजिए आपको एफ एक्स दिया गया है x plus three upon x minus one, ये आपको एफ एक्स दिया गया है। अब आप देखिएगा आपको पूछ रहा है कि आपको इसका इनवर्स निकालना है, मतलब आपको f dash x, f sorry f dash x नहीं, एफ इनवर्स एक्स निकालना है, ठीक है। आपको यदि f x, f inverse x निकालना है तो सबसे पहले आपको चेक करना होगा कि क्या ये फंक्शन इनवर्सेबल है। उसके लिए आपको क्या करना होगा, ये फंक्शन देखना होगा कि ये वन वन और ऑन टू है या नहीं है। चलिए जी, वन one onto check करने के बाद आप जब इसका इनवर्स निकालोगे, वन वन ऑन टू कैसे किया जाता है, आप प्लीज एक बार एक्सरसाइज 1.2 के एग्जाम्पल की वीडियो देख लेना, वहां पे पूरा डिटेल में समझाया गया है वन वन ऑन टू कैसे निकाला जाता है, ठीक है। उस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा। चलिए हम यहाँ पे इनवर्स कैसे निकालेंगे, जब ये वन वन ऑन टू हो जाएगा उसके बाद इनवर्स कैसे निकालेंगे। इनवर्स फिर आपको करना है let y equal x plus three upon x minus one.
अब यहाँ से आपको सोल्व करके x की वैल्यू निकालनी है, तो इसको इधर मल्टीप्लाई करेंगे y x minus y equal x plus three, इस y को हम उधर ले जाएँगे, इस x को इधर, y x minus x equal आ जाएगा y प्लस थ्री। अब यहाँ से हमने x कॉमन लिया तो y minus one equal y plus three, तो x इक्वल क्या आ जाएगा यहाँ से, दिस इंप्लाइज x इक्वल आ जाएगा y plus three upon y minus one. तो ये जो x की वैल्यू है, ये x की वैल्यू निकल के आई। तो जब आप यहाँ पे फंक्शन लिखोगे f इनवर्स x इक्वल लिखोगे दस या hence x inverse f inverse x लिखोगे तो आपको यहाँ पे x लिख देना है और कुछ नहीं करना, यही आपका क्या आ जाएगा आंसर। ठीक है, उम्मीद है बिल्कुल अच्छे से समझ आया होगा इनवर्स कैसे निकालते हैं। ठीक है, यदि फिर भी कोई कंफ्यूजन है एक बार वीडियो को रिवाइंड करके देख लीजिएगा, आपको बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। इसके बाद कंसेप्ट दिया गया है बाइनरी ऑपरेशन। क्या दिया गया है? Binary operation. यहां पे समझिएगा, बाइनरी ऑपरेशन का मतलब स्टार से रिप्रेजेंट किया जाता है। देखिएगा यहाँ पे कोई रिलेशन है, ठीक है, मतलब बाइनरी ऑपरेशन का जो डेफिनेशन होता है उसका मतलब ये होता है कि जो आप कंपोजिशन लगा रहे हो, यदि आप कार्टेशियन प्रोडक्ट से एक सेट पे जा रहे हो, ठीक है, और आपने इन दोनों के बीच में वो कंपोजिशन लगाई, यहाँ पे जो एलिमेंट दिए गए हैं ए और बी ऑर्डर्ड पेयर होगा, आपने इन दोनों के बीच में वो कंपोजिशन लगाई और जो कंपोजिशन लगाने के बाद रिजल्ट जो आएगा, मतलब कोई सी एलिमेंट निकल के आएगा और वो सी एलिमेंट आर में होगा, यदि वो सी एलिमेंट इस ए में है तब आप स्टार को बोलोगे बाइनरी ऑपरेशन, और यदि ये सी में नहीं होगा तो आप इसको बाइनरी ऑपरेशन नहीं बोलोगे। बात क्लियर? तो बाइनरी ऑपरेशन कब होगा ये समझ आया? बाइनरी ऑपरेशन होगा जो भी आपको कंपोजिशन दिया गया, जैसे मान लीजिए यहाँ पे हमने आर आर दिया आर में, तो आर जो कंपोजिशन लगता है वो एडिशन में लगता है। जैसे मान लिया जाए फाइव प्लस सेवन हमने निकाला तो क्या आएगा, ट्वेल्व आएगा, ये खुद आर में आएगा, तो जो प्लस होगा ये क्या होगा, कंपोजिशन होगा, बाइनरी ऑपरेशन होगा। बात क्लियर? तो बाइनरी ऑपरेशन समझ आया? बाइनरी ऑपरेशन होता क्या है? बाइनरी ऑपरेशन जस्ट आपको यही समझना है कि जो उसमें कंपोजिशन लगाने के बाद जो एलिमेंट आएगा वो उसी सेट का आना चाहिए। बात क्लियर? चलिए जी, आप यहाँ पे एक चीज और याद रखिएगा, जो बाइनरी ऑपरेशन होता है वो हमेशा क्या करता है, कम्यूट करता है, मतलब ए बी बराबर होगा बी सी के, तभी आप उसको क्या बोलोगे, बाइनरी ऑपरेशन बोलते हो। बात क्लियर?
ठीक है, यदि ये कम्यूट करेगा तो इसको क्या बोलेंगे, स्टार को हम बोलेंगे, अ, कम्यूटेटिव बाइनरी ऑपरेशन। उम्मीद है यहां तक बिल्कुल आपको क्लियर हुआ होगा, यहां तक कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। ठीक है, चलिए जी, इसके बाद एक कंसेप्ट है, आप लिख लीजिएगा। यदि मान लिया जाए ए सॉरी एन है, ठीक है, ओ सॉरी नम, अ, जो ऑर्डर ऑफ ए है वो एन है, मतलब कोई सेट है ए जिसमें नंबर ऑफ एलिमेंट क्या है, एन है। आपसे पूछा गया है ए का ए में, सॉरी ए का ए में कितने बाइनरी ऑपरेशन बन सकते हैं। आपसे मैंने पूछा ए का ए में कितने बाइनरी ऑपरेशन बन सकते हैं, तो देखिएगा जब यहां पे एन दिया होगा तो टोटल, इसको याद रखिएगा, इसको नोट करके रख लीजिएगा, total number of binary operation equal होता है टू की पावर एन स्क्वायर। बात क्लियर? इसको बिल्कुल आप रट लीजिएगा, ध्यान में रखिएगा, यहां से डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, ठीक है, एक दो नंबर का डायरेक्ट क्वेश्चन मिलेगा। Total number of binary operation क्या होता है, टू की पावर एन स्क्वायर। लेकिन यदि यहां पे ए के स्थान पर एक बी दे दिया जाए, मान लिया जाए आपको ए दिया है एंड बी दिया है, मतलब ए क्रॉस बी इक्वल क्या है, ए है, तब इसमें एलिमेंट एन है, इसमें एलिमेंट एम है, तो बाइनरी ऑपरेशन का नंबर क्या होगा, एन की पावर टू की पावर एन इंटू एम। बात समझ आई? चलिए जी, उम्मीद है ये आपको बिल्कुल कंसेप्ट अच्छे से समझ आया होगा। चलिए, मैंने आज जो डिस्कस किया, हम लोगों ने जो डिस्कस किया वो फर्स्ट चैप्टर क्या, relation and function. Relation and function में जितना भी कंसेप्ट टोटल था वो हमने बेसिक डिस्कस किया। चलिए जी, कुछ वीडियो पहले ही हमने पीछे ही अपलोड कर दी गई है, लेकिन एक्सरसाइज चैप्टर फर्स्ट से कुछ एक्सरसाइज यहाँ पे रह गई है, उसको हम आगे डिस्कस करेंगे, कुछ क्वेश्चन को हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। चलिए जी, आज की क्लास में इतना ही। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर करिएगा, ठीक है। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। चलिए, थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक देखते रहिएगा Elite Academy.